ओके हमने वो स्टार्ट कर दिया था दूसरी बार हम थोड़ा रेपीट करेंगे ममा विध्याले ओके 17 नमबर पेज पर आप देखिए सुरुवात कर देते हैं राजीव कहता है देखकर पश्य यानि के सी देखना अनिल ये शम ममा विध्याले ये मेरी विध्याले ही मेरी स्कूल है ममा विध्याले सुन्दर अस्ति मेरी जो स्कूल है बहुत ब्यूटिफूल है अनिल कहता है सत्यम सच में विद्यालय विशालम अपियस्ति सच में तुमारी जो स्कूल है विशालम यानि कि बड़ी भी है राजीव कहता है अहम प्रतिदिनम विद्यालय आगच्छा में यानि कि आयम में डेली स्कूल में जाता हूँ अनिल कहता है विद्यालय शे आरंब कला भवती तुमारी जो स्कूल है उसका टाइम कौन सा है कौन से टाइम पर तुमारी स्कूल स्टार्ट होती है तो राजिव कहता है ममः विद्यालय आरंब एकादस वादने भवती यानि के जो मेरी विद्यालय है वो 11 बजे स्टार्ट ह जाता हूँ तत्र अहम प्रात्ना करो मी वहां जाकर में प्रात्ना करता हूँ अनिल कहता है भवत वर्गखंड कुप्त्र अश्टी तुमारा वर्गखंड कहां पे है यहां तक हमने जाना था पड़ा था और समझा था हम अब पेज नंबर 18 पर पहुंचेंगे वहां से हम शुरुवात करेंगे राजिव कहता है ममवर्गखंड प्रार्थना खंडश्य समीबे एव अस्तिवात करेंगे राजिव कहता है राजिव कहता है ममवर्गखंड यानि के जो मेरा क्लास्रूम है वो प्राथना खंडश्य यानि के प्यर हॉल है समीबे यानि के नियर एव अस्ति वहां पे है तो राजीव कहता है मेरा वर्ग खंड है मेरा क्लास्रूम है वो मेरे प्राखना खंड यानिके पियर हॉल के नजदीक है अनिल कहता है बवत अह वर्ग सिक्ष का कह अस्ति क्वेशन पूछा है अनिल ने कहता है तुमारे वर्ग सिक्ष कौन है अब सभी के क्लास्रूम होते है तो यहाँ पे पूछा है के तुमारे क्लास्रूम कौन है तुमारे वर्ग सिक्ष कौन है अनिल कहता है तब राजीव आंसर देता है राजीव कहता है हर्षा महोदया ममा यानिके मेरे वर्ग सिक्ष का अस्ति क्या कहता है राजीव अर्षा महोदया अर्षा बेन जो है अर्षा टीचर उनके मेरे यानिके राजीव के क्लास्रूम है अनिल कहता है तुमारे वर्ग सिक्ष को क्लास्रूम कौन है तो राजिव कहता है हर सब teachers है वो हमारे class teachers है साथ संस्कृत पाठेयती यानि के वे संस्कृत पढ़ाती है अर्षा teachers है राजिव की वो उनकी वर्ग टिचर है और वो संस्कृत पढ़ाती है अनिल अब आता है अनिल कहता है भवत है यानि के तुमारा तुमारी विद्यालय यानि के स्कूल में पुस्तकालय यानि के लाइब्रेरी अस्ति वा यानि के वो क्योशन करते है अनिल के तुमारी स्कूल में लाइब्रेरी है तुमारी स्कूल में लाइब्रेरी है तो राजिव अंसर देता है वो कहता है आम आम का मतलब होता है मेंगो नहीं आम का मतलब संस्क्रित में होता है यस यहां पर आम का मतलब बेंगो नहीं होता है आम का मतलब यस होता है आम का मतलब हो कहता है यस अहम पुस्तकाले यानि के लाइब्रेरी में पुस्तकम पठामी ओके जहां पे प्रथम पुरुष लगता है और सर्वनाम लगता है उसके बाद नहीं लगेगा ओके पठामी वाक्य सेंटेंस में अहम होगा तो लाश्ट में मी लगेगा राजीव कहता है के हाँ अहम पुस्तकाले पुस्तकम पठामी मैं लाइब्रेरी में बूप पठा हूँ फिर वो आगे कहता है ममविद्या लए ममविद्या लए मिसालम यानि के सब बड़ा बिग क्रीडा गणम का मतलब होता है प्लेग्राउंड अपी अस्ति अब कहता है मेरी स्कूल में सबसे बड़ा खेलने का भी मेदान है खेलने के लिए मेरी स्कूल में बड़ा मेदान है विराम समय, यह विराम समय का मतलब होता है रिसेस, आपकी रिसेस होती है, आप स्कूल में पढ़ने के लिए जाते हैं तो रिसेस होती है, उस रिसेस में आपको 10 मिनिट के या 15 मिनिट में ब्रेक फास्ट के लिए होते हैं, फिर वो 15-20 मिनिट की जो रिसेस होती है, इसमें आपको विराम समय, संस्कृत में विराम समय कहते है रिसेस को तो उस टाइम पर अहम तत्रम खेलामी यानि के रिसेस में हम उस ग्राउन में कहलने के लिए चाहते है तो विराम समय अहम तत्रम खेलामी यानि के रिसेस में हम खेलते है फिर आजिम वो आंसर देता है अनिल को फिर आगे अनिल जो है वो कहता है ओहो बवतह विद्याले रमणियम उधानम अपी अस्ति ओके? तो कहता है अच्छा तुमारी विद्याले में यानि के तुमारी स्कूल में रमणियम यानि के ब्यूटिफूल उधानम यानि के गार्डन भी है तो वो कहता है अच्छा तो तुमारी स्कूल में ब्यूटिफूल गार्डन है यहां पर देखो मह लगा, यहां भी मह लगा, जहां जहां पर लास्ट में मह लगेगा वो न्यूटर जिंडर में आएगा, समझ गए? रमानियम, मुधानम, मुस्तकम, ऐसे ऐसे पीछे मह लगेगा, वो आप सेवन स्टेंडर में भी आपको एसा व्याकरण में आएगा तो अभी आप छोड़ा समझ ले साथ साथ, पढ़ने के साथ साथ, फिर राजीव जो है, वो आंसर देता है न केवलम, उधानम, उधाने, आउशद बागह, अपी, अस्ति, यहाँ पे राजीव आंसर अप देता है, स्कूल राजीव की है, अनिल उसका फ्रेंड है, वो आया है, वो सब क्वेस्टन करता है, राजीव आंसर देता है के न केवलम, उधानम, यानि के मेरी स्कूल में, श्रिफ ब्यूटीफुल गारडन ही नहीं है उस garden में यानि कि उधाने garden में आउसद बाग अपी अस्ती यानि कि आईरवेद का भी पोधे वहाँ पे है यानि कि आईरवेद के जो पोधे होते हैं लगाए होए वो भी आउसद बाग भी हमारी स्कूल में है फिर अनिल जो है वो कहता है बवतह रोपितह रुक्षह अपी अस्तीवा तुमारे यहाँ पे अनिल कहता है बवतह रोपित रुक्षह अपी अस्तीवा तो कहता है कि तुमारे जो स्कूल में है वो रुक्ष जो है वो रुक्ष का रोपन का कार्य हो रहा है तुमारे रोपित रुक्ष अपी अस्तीवा तो वो कहते है तुम तुमने जो रुक्ष यहाँ पे लगाए है वो कौन-कौन से है कहाँ पे है रुक्ष अपी अस्तिवा तो यह वही भी है बताता है तो राजिव आंसर देता है आम हाँ यस पश्य यानि के देखना देख एशह रुक्ष मया यानि के मैंने रुपित यानि के लगाया अस्ति यानि के है तो कहता है तुमने जो रुपे थे व्रुक्ष बोये थे वो रुक्ष भी है गार्डन में तो राजिव कहता है हाँ यस देख पश्य यानि के देखना अनिल को कहता है राजिव देख एशह यानि के दिस इज व्रुक्ष जो है यह व्रुक्ष वो ट्री है मया यानि के मैंन रूपित याने के लगाया अस्ति याने के है ये रुक्ष है वो मैंने लगाया है मैंने बोया है फिर अनिल जो है वो कहता है उत्तमम याने के गुड बहुत अच्छा अहीर तहीर भवान गुरुहम कदा गच्छती यहाँ पर अनिल अब कहता है राजिव को उत्तम यानिके वेरी गुड बहुत अच्छा तहीर भवान गुरुहम कदा गच्छती तहीर का मतलब तुम भवान यानिके कब गुरुहम कदा यानिके कब गुरुहम यानिके घर पर भवान गच्छती यानिके जाने वाले हो तो वो कहता है अनिल बहुत अच्छा ब्यूटिफूल तहीर भवान गुरुहम कदाग अच्छामी यानि कि तुम घर पर कब जाने वाले हो कब जाते हो राजीव अब अनिल लास्ट में कहता है बहुत अच्छा ब्यूटिफूल है तुम्हारे घर पर जाने का टाइम कौन सा है कब तुम जाते हो तो राजीव आंसर देता है अहम सायम पच्छ वादने हमने सेम बन में वादने सीखा था एक वादनम, द्री वादनम, त्री वादनम, चतुर वादनम, पंच वादनम, सस्ट वादनम, सप्त वादनम, अस्ट वादनम, नव वादनम, दस वादनम, एकादस वादनम और द्वादस वादनम तो यहाँ पे पच्चवादनम यानि के पांच बजे बुरुहम यानि के मेरे हाउस पर गच्छामी यानि के गोइंग में जाता हूँ तो वो कहता है राजीव के में पांच बजे अपने घर जाता हूँ अब लास्ट में लाइन है अनिल केता है बवत है यानि के तुमारी विद्यालय यानि के स्कूल ननू यानि के बहुत सुन्दर यानि के ब्यूटिफूल अस्ति यानि के है तो अब लास्ट में अनिल ने पूरी उनकी स्कूल देख ली है स्कूल में राजीव से अलग-अलग बैसे किये है कि तुम स्कूल में कभ जाते हो एक अधस्वादने फिर स्कूल में तुमारा पे eral कोण सा है कहां पे है तो वो राजीव बताता है कि राजिव कहता है कि मेरे पियर होल के बाजु में मेरा क्लास रूम है और मेरे क्लास टीचर है अर्षा महोदया यानि कि अर्षा टीचर है वो मेरे क्लास टीचर है वो मुझे संस्क्रित पढ़ाते है उसके बाद वो कहता है राजिव कि मेरी स्कूल में एक अच्छा प्लेग्राउंड है खेलने का मैदान है और रिसेस में हम टाइम मिलता है तब वहाँ पे हम खेलते है उसके बाद अनिल्ट क्वेस्टन करता है वो राजिव आंसर देता है कि हमारी स्कूल में लाइब्रेरी भी है वहाँ चाकर में बुख पढ़ता भी हूँ फिर वो क्वेस्टन करता है गार्डन का तो राजिव आंसर देता है कि मेरी स्कूल में बहुत अच्छा ब्यूटिफूल गार्डन है उसके अलावा एक आउस्द बाद भी है यानि कि बहुत अच्छा अईरुवेदिक का पोधे लगाये हुए है तो अनिल कहता है कि तुमने लगाये हुए पोधे कौन से है तो राजिव बताता है कि वो देख ये मेने पोधे लगाये है ये लगाया हुआ पोधा मेरा है उसके बाद यहाँ पे अनिल जो कहता है कि तुम घर पर कब जाते हो तब वो आंसर देता है राजयों कि मैं पांच बजे घर पर जाता हूँ अब लास्ट में अनिल कहता है अच्छा तुमारी स्कूल बहुत ब्यूटिफूल है तो यह ममविद्याल है, माइ स्कूल के बारे में यह हमारा लेशन था, यहाँ पे हम पूरा करते है, ओके, आपको यह पेज नमबर 19 वाला है, चलो, वो आप CW में लिख ले ना, हाँ, Q2 or Q4, चलो, किसी को कोई Q4 है,